हेलो दोस्तो स्वागत आप सभी का मेरे चैनल कार रेंड बाइक ग्यान में एक बार फिर से दोस्तो आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ पैशन प्रो 100 मिलियन स्पेशल एडिशन के बारे में और दोस्तो वीडियो को पूरा देखना क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इस बाइक के इंजन के बारे में पावर के बारे में और प्राइस के बारे में सारी डिटेल में इसमें आपको देने वाला हूँ तो वीडियो को लाश तक देखेगा आए वीडियो को स्टार्ट कर लेते तो चले दोस्तों सबसे पहले चलते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल में और फ्रंट में जैसे ही वह आते हैं तो हमें मिल जाते हैं एक बहुती बढ़े डिजाइन हुए हेड्लेम्स और हेड्लेम्स के उपर आपको मिलेगा ब्लैक कलर का वाइजर जो कि एक अच्छे लुक दे रहा है बाइक को और यहाँ पर आपको मिल जाते हैलोजन हेड्लेम्स और अब मैं आपको इस बार दिखाना चाहूँ इसका पूरा फ्रंट प्रोफाइल और ये हैं इसका पूरा front profile आप देख सकते 110 इसी segment की bike में बहुत अच्छे look है passion pro की और जब से bike launch होई है हमेशा से ही ये बिक्तिया ये इसकी looks की वेशे जो की बहुती बहती नहीं लगती है segment में तो दोस्तो ये था इसका पूरा front profile और अब चलते हैं bike के side profile की तरफ तो side से भी कमी नहीं लगती है इसमें red और white का नया color combination आया है जो की बहुती अच्छे look दे रहा है और यहां पर आप देख सकते है passion pro का आपको sticker मिलेगा और बहुती बढ़ी है look इसकी यह देखे पूरी side से आप देख सकते है तो दोस्तो चलिए अब बात कर लेते हैं इसके tire size की इसमें आपको मिल जाता है 80-200 का 18-inch tubeless tire और black color के aloie से मिल जाते हैं और दोस्तो front का जो इसका drum brake है वो आपको मिल जाता है 130 mm का और IBS technology इसमें मिल जाती है hero की तरफ से और IBS technology का मतलब है यानि कि जब आप brake लगाते हैं अपने bike में तो इसके दोनो brakes इस्तमाल हो जाते हैं यानि कि जब आप पीछे वाला brake इस्तमाल करते हैं जैसे ही तो आगे वाले brake का भी कुछ पार्ट इसमें इस्तमाल हो जाता है जो की एक बहुत अच्छा फीचर है hero की bikes में यही technology आपको hero की हर bikes में मिलेगी IBS technology यानि integrated braking system technology hero की हर bikes में आपको मिलेगी और front suspension के बात करें तो इसमें conventional fork के आपको front suspension मिल जाते और आप बात कर लेते हैं इसके engine की तो दोस्तो 113cc का air cooled four stroke single cylinder का BS6 engine इसमें आपको मिलता है और maximum power आपको इसमें मिल जाती है 9.15 PS की 7.500 RPM पर और maximum torque की बात करें तो इसमें 9.89 Nm का torque आपको मिल जाता है 5000 RPM पर जो की एक बहुत अच्छी power और बहुत अच्छा torque है इस segment की bike में और दोस्तो 100 million special edition में यहाँ पर आपको नई color scheme मिल जाती है यानि की red का और white का यह जो combination है यह सिर्फ नई वाली edition में ही आपको मिलेगा और यह disc में और drum brake में दोनों ही option में आपको मिलेगी पेशन प्रो तो चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसके side profile की तो side से भी काफी attractive लगती है bike और rear suspension आप देख सकते हैं आपको जो spring है इस पे मिल जाता है आपको red color का combination जो की बहुत अच्छे look दे रहा है और यहाँ पे आपको मिल जाता है side guard तो चलिए दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसके rear profile की और rear में जैसे ही हम आते हैं तो देखेंगे आपको एक खास chain इसमें है नहीं बिल्कुल और पहले की तरह आपको मिल जाते हैं खुपसूरत design में इसके tail lamps और आपको halogen indicators मिल जाते हैं जोके flexible नहीं है और आपको मिल जाता है काफी बड़ासा mud flap और अब चलते हैं इसके दूसरे side में तो चलिए दोस्तों यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके rear tire की तो rear tire भी है आपको इसमें मिल रहा है 80-200 का 18-inch tubeless tire और दोस्तों 130 mm का आपको इसमें drum brake मिल जाता है rear में और बात करेंगर इसके exhaust की तो exhaust आप देख सकते हैं पूरा black look में आपको मिलेगा और बात करेंगर भाई की ground clearance की तो 180 mm का इसमें ground clearance मिल जाता है जोकि segment में बहुत ही अच्छा है और दोस्तों 117 kg इसका curve weight है यानि कि जो total by curve weight है वो है 117 kg और 799 mm की इसमें seat height मिल जाती है जोकि इस segment में best है सबसे तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके instrumental cluster की यानि की multifunction display की तो आईए इसे on करते हैं और दोस्तों जैसे ही इसे on करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं left में आपको मिल जाता है speedometer जोकि आपको मिलता है analog में और right में आपको छोटी सी yellow color की display मिल जाती है जोकि यह audometer यह आपको fully digital मिलता है और इसमें आपको information मिल जाती है कितने kilometer आपकी bike चलिये और average की information मिलती है और fuel की information इसमें आपको मिल सकती है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी सारी information आपको इसमें मिल जाती है और यहाँ पे आपको मिल जाता है engine malfunction का sign और यहाँ पे आपको मिल जाती gear information तो यह था इसका instrumental cluster तो अब बात कर लेते हैं बाइक के handlebar की तो यहाँ पे black finish में handlebar मिल रहा है जो की बहुती अच्छे लोग दे रहा है बाइक को और यहाँ पे आपको मिल जाता है hero का logo handlebar के उपर और बात कर लेते हैं controls की तो left में आपको मिल जाते हाई beam low beam की controls और passing switch आपको इसमें मिल जाता है और आपको मिल जाता है इसमें horn और दोस्तो right side में सिर्फ आपको मिलेगा self start का button और कोई control आपको right side में नहीं मिलेगा और यहाँ पे आपको मिल जाता है hero का logo और यहाँ आपको मिल जाता है काफी muscular look में इसका fuel tank और fuel tank के उपर आप देख सकते हैं यह जो 100 million की bedging है यह आपको मिल जाती है 3D में जो की बहुत ही अच्छे look दे रहा है passion pro को और hero की और भी wax पे आपको यह imaging मिलने वाली अब और दोस्तो बात करेंगर fuel tank की तो 10 liter के इसमें fuel tank मिल जाता है और 68 km per liter की इसमें आपको average मिलने वाली है और दोस्तो अब बात कर लेते हैं इसकी seat की तो दोस्तो seat आप देख सकते हैं और काफी comfortable है और stitching आप देखिए red color के stitching इसमें आपको मिल जाती है काफी लॉंग इसमें आपको seat भी nine और काफी comfortable seat इसमें आपको मिल जाती है जो कि आपको long ride में भी धकान महसूस नहीं होने देती तो चले दोस्तो अब बात कर लेते हैं बाइक के प्राइस के बारे में तो यह आपको मिल जाती है दो अप्शन में पहला है पैशन प्रो ड्रम ब्रेक जिसका डेली एक शोरूम प्राइस है पैशन प्रो डिस्क ब्रेक जिसका डेली एक शोरूम प्राइस है 69,600 रुपीज यानि की 69,600 रुपे और अन रोड प्राइस है इसका 83,193 रुपीज यानि की 83,193 रुपे तो दोस्तों इस बाइक में टेकनिकली कोई बड़ा चेंज नहीं करा गया है यानि की इंजन और पावर पहले की तरह ही सेम है बस इसमें आपको 100 मिलियन एडिशन की बेजिंग मिलती है और एक नया कलर मिल जाता है यानि की रेड और वाइड का है जो आप कलर देख रहे है ये नया कलर इसमें आपको मिल जाता है तो दोस्तों ये थी पैशन प्रो 100 मिलियन स्पेशल एडिशन कैसी लगी आपको ये बाइक वीडियो में कमेंट करके जरूर बताईएगा और वीडियो को लाइक कर देना शेयर कर देना और अगर मेरे चैनल को आप पहली बार देख तो सब्सक्राइब जरूर कर देना और नोटिफिकेशन बेल भी दबा देना ताकि आपको बाइक्स के और कार के नईने अपडेट्स मिलते रहे और वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स वर वाचिंग झाले में दोन्वान मिलते हैं पूरा देना ताकिस्टर समय प्लवरा वीडियो के लिए कर देखने के लिए प्ला़।